तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन क्या है, the area of a rhombus whose diagonals are 18 centimetre and 20 12 centimetre, ठीक है ना। तो rhombus की क्या डायगोनल दी हुई है, उसका एरिया बताना है। तो देखिए एक फॉर्मूला होता है, आपको पता होना चाहिए कि एरिया ऑफ rhombus क्या होता है, half into diagonal one into diagonal two, ठीक है ना। ये डी लिखा हुआ है, ठीक है ना। डायगोनल वन कितनी है, एटीन, और डायगोनल टू क्या है, ट्वेल्व। तो कुछ नहीं, सिंपल आप सॉल्व कर लीजिए, इंटू एटीन इंटू ट्वेल्व, और उसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो नाइन इंटू ट्वेल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन टू जा एटीन और नाइन वन जा नाइन और एक टेन, तो कितना आ गया, one zero eight centimetre square क्या आ गया, इसका एरिया आ गया। ओके दोस्तों, तो सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं थी। आपको सबसे पहले rhombus का एरिया पता होना चाहिए किस तरीके से निकालते हैं, half into D one into D two होता है। इसके बाद उसकी वैल्यू पुट की तो कितना आ गया, one zero eight centimetre square क्या आ गया, इसका आंसर आ गया, एरिया ऑफ rhombus आ गया।